नमस्ते मेरे प्यारे छात्रों, आज हम कक्षा सातवीं के हिंदी विषय का पाठ दूसरी इकाई का पहला पाठ अस्पताल, इस पाठ का हम अध्ययन करने वाले हैं। यह एक सचित्र पाठ है। यहाँ पर दिया हुआ है पहचानो, समझो और बताओ अस्पताल। तो मेरे प्यारे छात्रों, जब कोई बीमार हो जाता है तो वह अस्पताल जाता है अच्छा होने के लिए, उसकी सेहत अच्छी करने के लिए। दूसरी इकाई का प्रारंभ हम इस अस्पताल पाठ से करने वाले हैं। तो पहचानो, समझो और बताओ, ऐसा यहाँ पर दिया हुआ है। पहचानना है, समझना है, बताना है। तो मैं आपको ये बताता हूँ, इस चित्र के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। यहाँ पर अस्पताल का चित्र हमें दिख रहा है। यहाँ पर कौन-कौन है ये भी हम जानेंगे। घोषणाएं जो दी हुई है यहाँ पर वो भी देखेंगे, और कौन सा वार्ड किसके लिए है, कौन से मरीज़ के लिए है, उसके लिए उसके बारे में भी हम यहाँ पर जानकारी लेने वाले हैं। तो मेरे प्यारे छात्रों, सबसे पहले हम यहाँ पर देखने वाले हैं, देखिए, रोग रोगी से अधिक बातें न करें। देखिए, कोई रोगी व्यक्ति जब होता है तो उसका रोग को, उसके रोग को अच्छा करने के लिए डॉक्टर पूरी कोशिश करते हैं, और उसी दौरान जो उसके रिश्तेदार होते हैं उन रिश्तेदारों को पता, बात पता चलने के बाद वो उसको मिलने के लिए आते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है, रोगी से अधिक बात न करे, बातें न करे, क्योंकि रोगी को जल्दी ठीक करना है, ऐसा उसका अर्थ होता है। और रोगी से अगर आप अधिक बातें करोगे तो उसकी सेहत फिर से बिगड़ सकती है, यह सोचकर यहाँ पर दिया। और, और दूसरी बात, अस्पताल में ज़्यादा भीड़ भी हो सकती है, इसलिए रोगी से अधिक बात न करे। बात करने का, रोगी से मिलने का समय भी यहाँ पर दे रखा है, सुबह आठ से दस, सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक, और शाम चार से सात बजे तक यहाँ पर रोगी का समय दिया हुआ, रोगी से मिलने का समय जो है वह दिया हुआ है। मेरे प्यारे छात्रों, यहाँ पर हमें एक डॉक्टर नज़र आ रहे हैं। डॉक्टर है यहाँ पर, जो वेटिंग में पेशेंट्स है वो बैठे हुए हैं। यहाँ पर पेशेंट या पेशेंट के जो रिश्तेदार है वह बैठे हुए हैं, और यहाँ पर शांति बनाए रखे ऐसा लिखा हुआ है। देखिए, अस्पताल में तो शांति होनी चाहिए, क्योंकि अगर वहाँ पर ज़्यादा आवाज़ अगर आएगी तो मरीज़ जल्दी ठीक होने की संभावना कम हो जाएगी, क्योंकि ज़्यादा ध्वनि करने से, ज़्यादा आवाज़ आने की वजह से क्या हो सकता है, वहाँ के शांति का जो है भंग हो सकता है। यहाँ पर यह स्वागत कक्ष में ये कर्मचारी बैठे हुए हैं यहाँ पर इस अस्पताल के। और डॉक्टर ने दी हुई दवाई की जो लिस्ट है वो लेकर ये जा रहे हैं दवाई लाने के लिए। यहाँ पर इनको एक सिस्टर जो है, नर्स जो है, वे परिचारिका जो है व्हील चेयर पर बिठा कर लेकर जा रही है क्योंकि इनके पैर को चोट आई और प्लास्टर भी लगा है, इसलिए व्हील चेयर पर बैठकर लेकर जा रहे हैं। यहाँ पर भी डॉक्टर हमें नज़र आ रहे हैं। और यहाँ पर क्या दिया है दिया हुआ है I C U I C U I का अर्थ होता है इंटेंसिव, सी का अर्थ होता है क्रिटिकल और यू यानी यूनिट यानी दक्षता विभाग है यह। क्या है यह? अति दक्षता विभाग, इसको ऐसा कहते हैं। रक्तदान महादान, रक्तदान यह महादान है, ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ है। जब आप 18 साल से ऊपर के हो जाओगे और आपका वज़न 50 किलो के ऊपर हो जाएगा तब आप रक्तदान कर सकते हो और साल में आप चार बार रक्तदान कर सकते हो। तीन महीने के बाद में एक बार आप रक्तदान कर सकते हो। रक्तदान से किसी की अगर मदद होती है तो उसके लिए वह जीवनदान साबित होता है। और नेत्रदान भी महान दान होता है क्योंकि नेत्रदान से हमारी आँखें हम मरने के बाद भी जीवित रह सकती है और हमारी आँखों के माध्यम से कोई और इस दुनिया को देख सकता है मेरे प्यारे छात्रों। तो अब हम आगे जाएंगे। यहाँ पर एक देखिए एक माता दिख रही है, उसके हाथ में एक छोटा सा बेबी है, छोटी सी गुड़िया है या फिर छोटा सा बच्चा है। और यहाँ पर भी एक डॉक्टर है। यहाँ पर एक छोटी सी नन्ही प्यारी सी छोटी लड़की है। और यहाँ पर हमें ये भी नज़र आ रहा है कि छोटा परिवार सुखी परिवार, यह घोषणा यहाँ पर दी हुई है। तो इसका अर्थ होता है कि छोटा परिवार सुखी परिवार होता है। एक घर में दो से अधिक जो बच्चे हैं वो नहीं होने चाहिए, क्योंकि एक परिवार में दो अगर बच्चे होते हैं तो पति पत्नी दोनों और दोनों बच्चे, ऐसे छोटा सा परिवार अगर वहाँ पर होता है तो वह परिवार सुखी परिवार होता है। यहाँ पर कूड़ादान भी दिया हुआ है क्योंकि कूड़ादान ज़रूरी है अस्पताल में। जो कूड़ा होता है, कचरा होता है, वो इसमें डाला जाता है ताकि अस्पताल जो है वह क्या हो सके, साफ़ सुथरा रह सके। और देखिए ये सुंदर सा ऐसा अस्पताल है। यहाँ पर हमें ऐसे अलग-अलग व्यक्ति नज़र आ रहे हैं और अलग-अलग घोषणाओं के बारे में भी हमने यहाँ पर जानकारी ली है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह समझ में आया होगा। तो आपके मन में अगर कोई प्रश्न है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजिएगा, मैं उसका उत्तर आपको दूंगा। तो मेरे प्यारे छात्रों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।